हेलो एवरीवन, हमारे चैनल Food From Home में आपका स्वागत है। मकर संक्रांति स्पेशल सर्दियों की खास रेसिपी बनाएंगे, तिल गुड़ गजक। जो हम मार्केट से लेके आते हैं वही गजक आज हम घर पे बनाने वाले हैं, बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए बनाते हैं। गजक बनाने के लिए हमने एक कप सफ़ेद तिल लिया है, पूरा हिप करके भर के लिया है, और एक कप मूंगफली। मूंगफली को हमने बिना ऑयल के इसे रोस्ट करके छिलका हटा के ले लिया है। एक कप गुड़ हमने ले लिया है और एक चम्मच देसी घी। अब हम तिल भूनेंगे। तो तिल भूनने के लिए हमने कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई में हम तिल डाल देंगे। मीडियम फ्लेम पे इसे कंटिन्यू चलाते हुए हमें भून लेना है। ध्यान रखेंगे इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे, नहीं तो ये जल सकता है। तिल को भूनने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है, बस तीन से चार मिनट में ये भून जाएगा। हल्की हल्की खुशबू आने लगेगी, ये चटकने लगेगा और ये हल्का सा कलर चेंज होगा, बहुत ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा। और तिल थोड़ा फूल भी जाता है। बस आपकी तिल भून चुकी है। गैस को हमने ऑफ कर दिया है। अब इसे ठंडा होने के लिए एक प्लेट में निकाल लेंगे। इससे जल्दी से ये ठंडा हो जाएगा। स्पैचुला से हम फैला देते हैं। तिल को हम ठंडा होने के लिए साइड में रखेंगे। अब हम एक ग्राइंडर जार लेंगे और इसमें भुना हुआ मूंगफली डालेंगे और इसे दरदरा ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड हो गया है, ये देखिए आपको दिखा देते हैं। हमने पूरी तरह से दरदरा नहीं किया है, कुछ दाने इसमें मूंगफली के रह गए हैं, जिससे गजक में बहुत ही क्रंची टेस्ट आएगा। आप चाहे तो पूरी तरह से दरदरा कर सकते हैं। तिल भी ठंडा हो गया है, इसे भी हम ग्राइंड कर लेंगे। तो साबुत तिल हम तीन से चार चम्मच निकाल के हम साइड में रखेंगे। बाकी तिल को हम सेम ग्राइंडर जार में डाल के इसे भी हम दरदरा ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए ग्राइंड हो गया है। हमें इसका पाउडर नहीं बनाना होता है, दरदरा ग्राइंड करना होता है। गजक बनाने से पहले हम बटर पेपर को ऑयल या घी से ग्रीस कर लेंगे। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप कोई भी लकड़ी का पाटा ले लें और बेलन, दोनों को आप ऑयल या घी से ग्रीस कर लें। हमारे पास बटर पेपर है तो हमने दो बटर पेपर को ग्रीस कर लिया है। अब हम गजक बना लेते हैं। तो गजक बनाने के लिए हमने कढ़ाई में गुड़ ले लिया है। गुड़ को हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो से तीन चम्मच पानी। मीडियम फ्लेम पे कंटिन्यू चलाते हुए इसे मेल्ट कर लेंगे। जब तक गुड़ मेल्ट हो रहा है तब तक हम गुड़, तिल और मूंगफली के मेजरमेंट बता देते हैं। आप कोई भी कटोरी, कप सेट कर लीजिए। एक कप आप तिल ले रहे हैं लेवल में, एक कप आपको मूंगफली लेना है लेवल में और एक कप गुड़ आपको लेना है पूरा हिप करके। तिल मूंगफली की गजक है तो इसमें गुड़ हल्का सा अधिक लगता है। गुड़ में अच्छा झाग आ गया है। अब इसमें हम घी ऐड कर देंगे। तो हमने एक चम्मच घी लिया है, इसे ऐड कर देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे।
गुड़ में अच्छा झाग आ गया है। गुड़ एकदम हल्का फ्लफ़ी लग रहा है, तो इसे हम चेक कर लेंगे। तो हमने नॉर्मल पानी लिया है, कुछ ड्रॉप डालेंगे और कुछ सेकंड के लिए ठंडा कर लेंगे। फ्लेम को हमने लो कर दिया है। अब ये ठंडा हो गया है तो हम निकाल के देखेंगे। अब इसे हम तोड़ के देखेंगे। ये देखिए टूट रहा है, बिल्कुल परफेक्ट है, ऐसा ही चाहिए। अब फटाफट हम इसमें ग्राइंड किया हुआ तिल और मूंगफली ऐड करेंगे। फ्लेम हमें लो ही रखना है, लो फ्लेम पे इसे कंटिन्यू चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। इस स्टेज पे हमें फटाफट ये प्रोसेस करना होगा। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। फ्लेम हमने लो ही रखा है जिससे गुड़ जमे नहीं, मेल्ट होता जाएगा और ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। स्पैचुला में जो लग गया है उसे हम स्पून से निकाल लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फटाफट हम बटर पेपर पे इसे ट्रांसफ़र करेंगे। मिक्स हो गया है, अब इसे हम बटर पेपर पे निकाल लेते हैं। हाथ को हमने घी से ग्रीस कर लिया है, अब इसे हम इकट्ठा करेंगे। ये प्रोसेस हमें गर्म में ही करना है, नहीं तो ठंडा होगा तो फिर ये सेट हो जाएगा तो फिर मुश्किल होगा। जो हमने साबुत तिल बचा के रखा था वो इसके ऊपर अच्छे से लगा देंगे, पूरी तरह से इसमें हम तिल को लपेट लेंगे। अच्छी कोटिंग हो जाए तिल की। इकट्ठा करके अब हाथों से हम इसे दबाते हुए फ्लैट कर देंगे पूरा बराबर से। अब इसके ऊपर हम रखेंगे दूसरा बटर पेपर और इसे हम पतला सीट बेल लेंगे। आपको जितना पतला रखना है उस हिसाब से आप बेल सकते हैं। ये देखिए हमने बेल लिया है, बटर पेपर हटाएंगे और इसे गरम में ही इस पे हम कट मार्क लगाएंगे, कट का निशान लगा लेंगे। जितना बड़ा आपको गजक का साइज रखना हो उस हिसाब से आप इस पर कट लगा लें। आपको किनारे से ये जो गजक जो है अनइक्वल शेप में दिख रहा है, तो हमने गुड़ थोड़ा सा कम लिया था इस वजह से। तिल और मूंगफली एक कप हिप करके लिया था, तो हमें गुड़ भी थोड़ा सा अधिक लेना चाहिए था, वन फोर्थ कप, तो किनारे भी हमारा गजक जो है एकदम इक्वल शेप में आता। बट कोई बात नहीं है, टेस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, बहुत ही क्रंची बना है। अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। 10 से 15 मिनट में ये ठंडा हो जाएगा। ये देखिए ठंडा हो गया है, बहुत ही आसानी से ये निकल रहा है। ये देखिए हमने कट मार्क लगाया था तो ये आसानी से टूट भी रहा है अपने शेप में। तो कैसी लगी तिल मूंगफली की गजक घर पे आसान तरीके से? बहुत ही क्रिस्पी बना है, आपको हम तोड़ के भी दिखा देंगे। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.